नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। दोस्तों, जैसे कि जानते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री इस समय फ्रांस गए हुए हैं। वहाँ पर एक बहुत बड़ी मीटिंग होने वाली है और सभी यूरोपियन देश और जो अमेरिका भी है जी सेवन के, सभी मिलने वाले हैं। बहुत बड़ी एक मीटिंग है, बहुत बड़ा संगठन भी है जी सेवन बड़े बड़े देशों का, और भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही एक इससे रिलेटेड एक भारत की खबर आई है कि फ्रांस वहीं पर भारत को करीबन चौंतीस से छत्तीस और Rafale का डील के लिए प्रपोज कर सकता है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात क्यों होगी, क्यों ये डील इतनी महत्वपूर्ण मानी जा रही है, क्योंकि ये बहुत ही सस्ती हो सकती है पुराने Rafale से। क्यों? क्योंकि इस बार कहा जा रहा है कि सस्ते होने का सबसे बड़ा कारण ये होगा कि इसमें ट्रेनिंग का खर्चा नहीं जुड़ेगा, जो बहुत बड़ा खर्चा हो जाता है। इसके अलावा बहुत सारे दूसरे हैं कि जैसे कि भारत के हिसाब से Rafale में मॉडिफिकेशन करना, तो उसके डिज़ाइन में खर्चा नहीं होगा, बहुत सारी चीज़ें बच जाएंगी और भारत को ये सस्ते पड़ सकते हैं। और कहा जा रहा है कि भारत इन्हें खरीद सकता है। इसका सबसे बड़ा कारण ये भी है क्योंकि अगर कोई देश दूसरे सामने के देश के सामने कोई डील रखता है, वो तभी रखता है जब बैकडोर सब कुछ सेट हो गया हो, और खुलेआम डील तभी रखी जाती है जब ऑलरेडी एक्सेप्ट हो चुकी हो। और ये कहा जा रहा है कि भारत इन्हें एक्सेप्ट कर सकता है। दरअसल फ्रांस की तरफ से कहा गया है कि कि भारत के जो जो लगातार स्क्वाड्रन गिरती जा रही है फाइटर जेट की, जो अगले कुछ सालों में पच्चीस तक आ जाएगी, जबकि होनी चाहिए बयालीस। बहुत कम नंबर है ये, और भारत को बहुत तेज़ी से रिकवर करना होगा। भारत अभी छत्तीस Rafale खरीद रहा है, जिसके डिलीवरी लेने के लिए हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी पेरिस भी जा सकते हैं, फ्रांस, और जिसकी डिलीवरी मिलनी शुरू हो जाएगी। तो भारत चाहता है कि जल्दी से जल्दी अपनी जो स्क्वाड्रन है उसे उठाया जाए, क्योंकि हमारे सामने खतरे लगातार आ रहे हैं। आप देखते हैं कि चीन के साथ और पाकिस्तान के साथ लगातार हमारे क्रैश होते जा, क्लैश होते जाते हैं, हमारे पुराने फाइटर जेट गिर रहे हैं। हमारे पास सुखोई हैं, लेकिन हमें Rafale की भी ज़रूरत है, Rafale हमें और ज़रूरत है। छत्तीस Rafale हैं, अच्छी बात है, हमारे पास आने वाले हैं, आ जाएंगे कुछ सालों के अंदर ही, लेकिन हमें और ज़्यादा ज़रूरत भी होगी, क्योंकि हमारी जो वायुसेना है उसका मनोबल ना गिरने पाए। फाइटर जेट जैसे ही क्रैश होता है तो पायलट्स और जो सबके मनोबल पर असर पड़ता है। भारत हालांकि कह चुका है कि जो अपने पुराने फाइटर जेट है मिग, उन्हें वो डिसकंटिन्यू कर देगा, साथ ही जगुआर को भी डिसकंटिन्यू करके सुखोई उनकी जगह लाया जाएगा। और भारत के लिए एक बड़ी बात है। दूसरी बात, क्या भारत को ये खरीदने चाहिए? तो बिल्कुल खरीदने चाहिए दोस्तों। और दूसरी बात, हमको ये सस्ते भी पड़ रहे हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़े पेंच क्या है कि भारत इसे डिनाई कर सकता है। सबसे बड़ा पेंच ये है कि Rafale के साथ कंट्रोवर्सी हो चुकी है। भारत अगर इन्हें सस्ते दाम पर खरीदेगा तो दूसरी जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो इस तरीके से इसे एक तरीके से फैला सकती हैं कि पिछली वाली में डील में कुछ गड़बड़ था जब भी वो महंगा था, इस वाली में नहीं है इसलिए सस्ता है। इस तरह की चीज़ों को फैलाया जा सकता है जिससे कि गवर्नमेंट पीछे हट सकती है किसी भी कंट्रोवर्सी से। लेकिन एक जो पॉजिटिव पक्ष ये है कि ये सरकार काफ़ी मजबूत है और ये डटकर मुकाबला कर सकती है इन चीज़ों का। लेकिन भारत को ये फाइटर जेट सच में ज़रूर चाहिए, क्योंकि भारत की जो डिफेंस जो एक तरीके से स्ट्रेंथ है लगातार गिरती जा रही है एयरफोर्स के मामले में। हमारे फाइटर जेट कुछ पुराने हैं, सुखोई के अलावा कोई ऐसा एडवांस फाइटर जेट भारत के पास नहीं है। हालांकि दोस्तों पिछले कुछ दिनों में भारत की जो एयरफोर्स है उसकी स्ट्रेंथ बढ़ी है। भारत को दुनिया का सबसे बेहतरीन एक हेलीकॉप्टर, अटैकिंग हेलीकॉप्टर अपाचे मिल चुका है, उसकी डिलीवरी स्टार्ट हो चुकी है, कुछ हमें मिल भी चुके हैं, कुछ अगले हफ्ते या अगले महीने तक मिल जाएंगे।
लेकिन और साथ ही हमें चिनूक हेलीकॉप्टर भी मिले हैं जो बहुत बढ़िया ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर माने जाते हैं दुनिया भर में। लेकिन जो फाइटर जेट होते हैं उनकी स्ट्रेंथ कुछ और होती है। जो फाइटर जेट है वो हेलीकॉप्टर काम नहीं कर सकता, ऐसे ही हेलीकॉप्टर फाइटर जेट का काम नहीं कर सकता। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लगता है कि सरकार इस ऑफर को एक्सेप्ट कर सकती है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि कोई भी डील सामने तभी रखी जाती है जब बैक डोर से, बैक चैनल से, यानी कि पीछे के दरवाजे से सरकारें आपस में कोई चीज़ कंफर्म कर चुकी हो, क्योंकि फिर एम्बेरसमेंट होता है कि कोई देश किसी देश को डील ऑफर करता है और वो एक तरह से सार्वजनिक रूप से उसे अनएक्सेप्ट कर दे, तो ये बहुत बड़ा स्टेप बैक हो सकता है। तो फिलहाल दोस्तों इसके बारे में इतना ही अपडेट था। जैसे इसके बारे में डील के बारे में और अपडेट आता है, साथ ही जी सेवन से दोस्तों भारत को बहुत बड़े अपडेट मिल सकते हैं। मैं आप तक सब पहुंचाता रहूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए ताकि आप हर चीज़ से अपडेटेड रहे। तो वीडियो देखने के एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much for watching video.